नमस्कार दोस्तों, मैं इंद्रजीत, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं मेरी ओर से। आप सभी का जीवन प्रकाशवान हो और माँ लक्ष्मी की आसीम कृपा आप सभी पर सदैव बना रहे। इसी भावनाओं के साथ आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। यदि आप हमारे चैनल में पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, लोगों तक हमारी बातों को पहुंचाइएगा ताकि उन सभी बच्चों का भला हो जाए जो entrance exam में पार्टिसिपेट करने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए देर ना करते हुए हम टॉपिक में आते हैं। आज का हमारा टॉपिक है prayas entrance exam 2024 कब होगा, उसका नोटिफिकेशन कब आएगा, सिलेबस क्या रहेगा। और कई बच्चे हमें कमेंट्स कर रहे थे कि नवोदय विद्यालय बेस्ट है या प्रयास आवासीय विद्यालय। तो ये सभी टॉपिक पे हम बारी-बारी से बात करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं प्रयास परीक्षा का सिलेबस। तो फ्रेंड्स, प्रयास परीक्षा का जो न्यू सिलेबस है, जो पिछले वर्ष सिलेबस था वही नया सिलेबस है और वो इस वर्ष भी काम आएगा। सेम सिलेबस में एग्ज़ाम होना है, इसलिए और आपको न्यू सिलेबस ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा सिलेबस, जिसमें आप देख पा रहे होंगे गणित 20 नंबर का आएगा, 20 क्वेश्चन रहेंगे और 20 नंबर के रहेंगे, मतलब एक एक क्वेश्चन एक एक नंबर का। विज्ञान आएगा आपका साइंस 20 नंबर के, 20 क्वेश्चन इसमें भी रहेंगे। हिंदी आएगा 10 क्वेश्चन इसमें रहेगा और 10 नंबर इसमें आपको मिलने हैं। अंग्रेजी आएगा 10 क्वेश्चन रहेगा। सामाजिक विज्ञान 20 अंक के आते हैं तो ये 20 क्वेश्चन हो जाएंगे। वहीं नया इसमें ऐड हुआ था mansik yogyata, इसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियोस हमारे चैनल में आपको मिलेगा, आप देख सकते हो उसको, है ना। छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान, ये भी आपका 10 नंबर का आएगा। तो टोटल 100 क्वेश्चंस आएंगे और 100 नंबर के रहेंगे, मतलब एक क्वेश्चन में आपको एक नंबर मिलेगा, माइनस मार्किंग नहीं रहेगा। ये मैं आपको स्पष्ट कर देता हूँ। कई बच्चे हमें कमेंट्स करते हैं कि सर जो क्वेश्चन पेपर आता है वो हिंदी में आता है कि इंग्लिश में आता है। तो मैं आपको बता देना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल में जाके पुराने questions paper, old question paper prayas entrance exam 2023 ऐसा सर्च करेंगे या आंसर की सर्च करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा। पुराने क्वेश्चन कैसे आते हैं आप वीडियो में जाके देख सकते हैं। ऐसे हिंदी में भी आता है और इंग्लिश में भी आता है, दोनों रहता है उसमें, ताकि हिंदी और इंग्लिश मीडियम के जो बच्चे हैं वे अपने अनुरूप एग्जाम पैटर्न देख पाएँ और बना पाएँ। ठीक है। अच्छा, अब ये तो रही सिलेबस की बात, अब आपको पढ़ना क्या है, तो भाई पढ़ना क्या है हम सारा वीडियो एक एक अलग अलग playlist हम बना दिए हैं सारे सब्जेक्ट का। हिंदी पढ़ना चाहते हैं तो हिंदी देख लीजिएगा, इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं इंग्लिश मिलेगा आपको, सारे सब्जेक्ट जो भी सिलेबस है प्रयास का उसके अकॉर्डिंग हमने playlist तैयार किया है प्रयास के लिए, आप देख सकते हैं। जो बच्चे नवीन प्रयास के लिए कमेंट्स कर रहे थे तो नवीन प्रयास और प्रयास ये दोनों का सिलेबस सेम रहता है, सेम चीज़ें ही पढ़नी है आपको। बस नवीन प्रयास के लिए थोड़ा सा आपको क्या करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के साइंस का अच्छा तैयारी करना पड़ेगा, है ना। बाकी कोई दिक्कत नहीं है। साइंस के लिए आपको जो एनसीईआरटी की बुक आती है क्लास सिक्स सेवन्थ एट, उसको अच्छे से करना होगा, तभी आपके क्वेश्चन बन पाएंगे। बाकी मैथ और बाकी चीज़ें तो सेम है और सरल आता है, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं रहता है, है ना। अच्छा, सारे जो आपको टेस्ट सीरीज चाहिए या फिर मैथ्स के क्वेश्चन चाहिए, कैसे क्वेश्चन आते हैं, कैसे सॉल्व करना है, ये सभी हमारे playlist में मिल जाएगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक डाल दूंगा, ताकि जिनको playlist खोलने नहीं आता वो यहीं से देख लेंगे, ठीक है। चलिए अब हम मेन मुद्दे में आते हैं कि भाई प्रयास का जो परीक्षा है वो आखिर कब होगा। तो भाई हम सभी जानते हैं कि प्रयास की जो परीक्षा है मूलतः वो अप्रैल में आयोजित की जाती है, लेकिन इस वर्ष लोकसभा चुनाव है, आप सभी इससे भली भांति परिचित हैं। 2024 में लोकसभा का चुनाव होना है और चुनाव के दरमियान ऐसे कोई भी कंपटीशन एग्जाम लेना पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि सारे टीचर स्टाफ और जो अधिकारी होते हैं वे सभी चुनाव में संलग्न होते हैं, कुछ ना कुछ उनको प्रभार दिया जाता है, तो ये पॉसिबल नहीं है। अतः सर्वाधिक चांस इसके ये बनते हैं कि जो परीक्षा है ये फरवरी में आयोजित हो जाए और इसका जो नोटिफिकेशन आना है ये नोटिफिकेशन आपको दिसंबर के एंडिंग में, दिसंबर के एंडिंग में या फिर मार्च फर्स्ट वीक में आपका जैसे एग्ज़ाम हो रहा है, है ना, या फरवरी में एग्ज़ाम हो रहा है, तो आपको दिसंबर में इसका नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा या जनवरी में भी इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। ये दो चांसेस बनते हैं, या तो दिसंबर के अंत में नोटिफिकेशन आ जाएगा, कब तक इसके फॉर्म फिल करने होंगे, क्योंकि आजकल तो सब प्रोसेस ऑनलाइन होना है, ऑनलाइन हर एक चीज़ ऑनलाइन होता है यहाँ, है ना, ऑफलाइन वाला कोई काम ही नहीं है।
तो दिसंबर के एंडिंग में हो सकता है या जनवरी में इसका नोटिफिकेशन हमको देखने को मिलेगा, है ना। इससे पहले आपको करना क्या है कि आपको सारे डॉक्यूमेंट बना के रखने हैं। फॉर्म भरते समय आपको ज़्यादा कुछ डॉक्यूमेंट लगेगा नहीं, लेकिन जैसे आपका सिलेक्शन होता है तो आपको सब चीज़ें स्थायी लगेगी, स्थायी जाति, स्थायी निवास लगेगा, है ना, मेडिकल सर्टिफिकेट वगैरह बनाना पड़ेगा। और कई बच्चे क्या करते हैं, एग्ज़ाम फिल करते समय मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने जाते हैं, तो ऐसी गलती कोई नहीं करेगा, कोई ज़रूरत नहीं है उसकी। आप जैसे नोटिफिकेशन आएगा तो आपको केवल क्या करना है कि एग्ज़ाम फॉर्म भर लेना है। जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तब हमको आइडियाज़ बहुत सारे आप देख सकते हैं मेरे चैनल में जाके कि कैसे उसको करना रहेगा, है ना। तो सारे आइडियाज़ देने के लिए मैं बैठा हुआ हूँ, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। तो पहले आपका मेन टारगेट ये होना चाहिए कि हमारा एंट्रेंस एग्जाम अच्छा जाए और हमारा सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और बच्चे मुझे कमेंट्स करते कि सर नवोदय विद्यालय बेस्ट है या प्रयास आवासीय विद्यालय बेस्ट है, तो इसको मैं मैं क्लियर कर देता हूँ। देखिए, नवोदय में क्या होता है, क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की पढ़ाई वहाँ कराई जाती है। अच्छा, प्रयास में क्या होगा, क्लास एट टू ट्वेल्थ, आठवीं से लेकर बारहवीं तक का एजुकेशन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है। नवोदय में भी दिया जाता है और प्रयास में भी दिया जाता है। नवोदय जो है वो सेंट्रल का है, है ना, केंद्रीय गवर्नमेंट का योजना है वो। और जो प्रयास आवासीय विद्यालय है वो हमारे छत्तीसगढ़ सरकार का स्कीम है, जो कि रमन सिंह जी ने इसको स्टार्ट किया था और अभी भी चला रहे हैं उसको। भले ही गवर्नमेंट बदल जाती है, लेकिन जो एजुकेशन होता है, जो अच्छी चीज़ें हैं, वो कभी चेंज नहीं होती, वो चलती रहती, बस थोड़ा सा नाम वगैरह चेंज हो जाता है। पहले प्रयास जो है वो अटल बिहारी वाजपेयी के नाम से चल रहा था, है ना। अब ऐसा हो गया कि स्वर्गीय राजीव गांधी के नाम से चलाया जा रहा है, योजना ही है, लेकिन इसमें कोई ज़्यादा अंतर नहीं देखने को मिलता है। और एक चीज़ और है कि ट्वेल्थ तक पढ़ाई तो होगा प्रयास में, साथ ही साथ क्या होगा कि आपको स्टेट गवर्नमेंट का जो बोर्ड एग्ज़ाम होगा उसका भी तैयारी कराते हैं, लेकिन इसमें मेन जो तैयारी होना है वो नाइन टेंथ में एन टी एस सी की तैयारी करवाते हैं बच्चों को, और इलेवन ट्वेल्थ में जैसे बच्चे जो है वो संकाय वाइज डिवाइस हो जाते हैं, किसी को बायो लेना है, किसी को मैथ लेना है, किसी को कॉमर्स लेना है, ऐसे डिवाइड हो जाते हैं। उसके बाद बच्चों को उनके जो सब्जेक्ट है, जो संकाय उन्होंने चुना है, उनके अनुरूप उनकी तैयारी कराई जाती है। जैसे कोई बच्चा ले लेता है बायो, तो बायो के लिए फिर नीट का प्रिपरेशन कराया जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट। बोलते हैं कि एक बच्चे के लिए सरकार पढ़ाई प्लस हॉस्टल सुविधा, ऐसे करके डेढ़ लाख रुपए एक साल में खर्च करती है और चार साल तक वहाँ बच्चा रहेगा तो पंद्रह चौक साठ, सीधी बात है कि छः लाख रुपया एक बच्चे के लिए इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट उसमें करता है, है ना। बाहर से कोचिंग संस्थान आते हैं जो कि नीट का प्रिपरेशन कराते हैं। जो बच्चे मैथ्स लेकर पढ़ना चाहेंगे उनको जेई मेंस इसकी तैयारी कराई जाएगी और आर्ट्स कॉमर्स वालों को सीए और आपका क्लैट इसका तैयारी कराया जाता है। आजकल बैंकिंग भी एक नया सेक्टर उसमें जुड़ा हुआ है, है ना। और बैंकिंग और क्लैट की जो तैयारी है वो केवल और केवल बिलासपुर का जो प्रयास आवासीय विद्यालय है वहाँ इसका प्रिपरेशन कराया जाता है। बाकी जितनी भी जगह है, जितने और प्रयास आवासीय विद्यालय हैं या नवीन प्रयास आवासीय विद्यालय, यहाँ सभी जगह केवल नीट और जेई इसी की तैयारी कराई जाती है। तो ये आप थोड़ा सा क्लियर रखेंगे। रही बात मेस के लिए, तो चाहे आप नवोदय में पढ़ते हो या प्रयास में पढ़ते हो, है ना, जहाँ भी आपका सिलेक्शन हो जाए, दोनों जगह आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मेस की सुविधा है, फ्री में आपको खाना पीना मिलेगा, है ना। और रहने की भी सुविधा है, हॉस्टल दोनों में है फ्री, कहीं भी आपको पैसे लगते नहीं हैं। नवोदय में क्लास नाइन्थ से वहाँ पैसा लगना थोड़ा स्टार्ट हो जाता है, लेकिन जो बच्चे बीपीएल के अंतर्गत आते हैं उनको पैसे नहीं लगते हैं, है ना। बट जो एपीएल वाले बच्चे हैं उनको पैसा लगता है, वहाँ बहुत कम मार्जिनल फीस लगता था, है ना, क्योंकि मेरा स्वयं का भाई पढ़ा हुआ है तो हम लोग उसके लिए पेमेंट करते थे, तो मेरे को ध्यान में है ये चीज़ें कि नवोदय में आपको नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ चार वर्ष के लिए आपको वहाँ फीस जमा करना रहता है, बहुत कम फीस रहता है, है ना। हम लोग तो उस ज़माने में लगभग ढाई सौ करीब हर महीने देते थे फीस, है ना। तो बहुत कम फीस है, इतने में कोई दिक्कत नहीं है किसी को, क्योंकि पढ़ाई बहुत शानदार रहती है। दोनों जगह की आप पढ़ाई देखेंगे तो बेहतरीन स्कीम है सरकार का, है ना, बहुत अच्छी यहाँ पढ़ाई होती है। और नवोदय जैसे संस्थान में यदि आप पढ़ाई कर रहे हैं तो समझ लीजिए कि आपका भविष्य अच्छा है, उज्जवल है। वहीं प्रयास में भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रयास में आपको एट टू ट्वेल्थ एक भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पूरी पढ़ाई की जाती है, है ना, पैसे नहीं लगते हैं। साथ ही साथ वहाँ हर चीज़ आपके जितने भी नोट्स वगैरह रहेंगे वो सब फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है प्रयास में आपको।
कहीं भी आपको पैसे लगते नहीं हैं, सिर्फ आपको कुछ कॉपी वगैरह खरीदना है, पेन वगैरह, उसके लिए आपको पैसे इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो वो आराम से कोई भी गरीब से गरीब बच्चा भी उसको कर सकता है। और जो बच्चे नक्सल प्रभावित क्षेत्र में हैं वही बच्चे प्रयास का एंट्रेंस एग्जाम दिलाते हैं, ये भी आपको ध्यान में रखना है, है ना। कंडिका एक दो तीन के अंतर्गत आपके ज़िले आने चाहिए जहाँ जहाँ आप पढ़ाई कर रहे हैं, जहाँ आपका निवास स्थान है, तभी आपका प्रयास में सिलेक्शन हो पाएगा, अदरवाइज सिलेक्शन नहीं होगा। उसके बाद जैसे नवीन प्रयास है तो उसके लिए कहीं कोई दिक्कत नहीं, छत्तीसगढ़ का कहीं का भी हो, बस छत्तीसगढ़ का वो निवासी होना चाहिए। लेकिन नवीन प्रयास में केवल ओबीसी और आपका एससी इनको बस प्राथमिकता दी गई है। एसटी और आपका जनरल ये नवीन prayas entrance exam नहीं दिला सकते हैं, ऐसा उसमें पाबंदी है। साथ ही साथ ही साथ नवीन प्रयास आवासीय विद्यालय के लिए आपने देखा होगा मेरा पुराना नोटिफिकेशन, उसमें मैंने आपको बताया था कि जो विकलांग है और और भी कुछ कुछ दूसरे कैटेगरी है, जैसे किसी के मम्मी नहीं है या किसी के पापा नहीं है तो अनाथ हो गए हैं, है ना, तो इन सभी बच्चों को भी वहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट उनके लिए अलग से कोटा बनाया गया है, है ना। और अभी नया और स्टार्ट हुआ है प्रयास आवासीय विद्यालय के लिए जो अल्पसंख्यक बच्चे हैं उनके लिए रायपुर में गर्ल्स और बॉयज़, जो बच्चे गर्ल्स हैं और जो बायो लेकर पढ़ना चाहते हैं वो रायपुर प्रयास में टेन सीट रिजर्व है उसके लिए। साथ ही साथ बॉयज़ हैं और मैथ लेकर पढ़ना चाहते हैं उनके लिए टेन सीट प्रयास सड्डू में रिजर्व किया गया है अल्पसंख्यक बच्चों के लिए, ठीक है, जिसमें मुसलमान और ईसाई धर्म को मानने वाले जो बच्चे हैं वे सभी आएंगे उसमें, है ना, अल्पसंख्यक में। तो इस प्रकार आप देख पा रहे होंगे कि दोनों ही बेहतरीन है। आपका जहां भी सिलेक्शन होता है आपका फ्यूचर ब्राइट होने वाला है, इतना आप मान के चलिए। इसलिए आप जी तोड़ मेहनत करिए, अच्छा प्रिपरेशन करिए। बाकी चाहे आप नवोदय की बात करें या प्रयास की बात करें, दोनों ही बेस्ट हैं, ऐसा मुझे लगता है। बाकी आपको क्या लगता है आप ज़रूर हमें कमेंट्स करके बताएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो thank you so much for listening and watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए गुड बाय। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा।